नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं अभिषेक शुक्ल। छत्तीसगढ़ में चुनाव इस वक्त चरम पर आ चुका है। चुनाव प्रचार चल रहे हैं, तमाम बयान सामने आ रहे हैं और देश भर में भी इस वक्त माहौल गर्म है। भाजपा अपने तरीके से प्रचार कर रही है, तीन चार महीने पहले सरकार बनी है और किस तरीके से चुनाव प्रचार हो रहा है, क्या उम्मीदें हैं, क्या रणनीतियां हैं, तमाम पहलू पे बात करेंगे। आधा चुनाव निकल चुका है और आधा लगभग यहाँ पर बचा हुआ है। हमारे साथ इस पर बात करने के लिए खुद मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी हैं, उनसे चर्चा करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सर, एग्ज़ाम अगर कहा जाए तो आधा निकल चुका है और आधा अभी बचा हुआ है और आप तो स्कॉलर स्टूडेंट रहे हैं, लंबा अनुभव आपका है। क्या लग रहा है कि पिछला जो पर्चा गया है चार सीटों का, वो कैसा गया है?
बहुत अच्छा गया है। एक तो प्रथम चरण में बस्तर लोकसभा का चुनाव संपन्न हुआ है, जिसमें पिछली बार से ज़्यादा मतदान हुआ है। और द्वितीय चरण में राजनांदगांव, कांकेर और महासमुंद लोकसभा का चुनाव संपन्न हुआ है, उसमें भी पचहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा मतदान हुआ है। और जो फीडबैक हमारे पास है उसमें चारों सीट प्रचंड मतों से भारतीय जनता पार्टी निकाल रही है।
वही विरोधी थे जो विधानसभा में जिनके खिलाफ आप लोगों ने चुनाव लड़ा था और congress ने फिर से उनको रिपीट किया, लोकसभा में खड़ा किया। तो कैसे, क्या कुछ रणनीति बदलनी पड़ी या कुछ चैलेंजेस ज़्यादा देखने पड़े विधानसभा की अपेक्षा?
देखिए, आज छत्तीसगढ़ ही नहीं पूरे देश की जनता का विश्वास भारतीय जनता पार्टी के प्रति और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री के प्रति बहुत बढ़ा है। और उसके उल्टा congress अपना विश्वास खोया है, जनता का विश्वास खोया है। 2018 के विधानसभा चुनाव में इनके बड़े-बड़े लोकलुभावन वादे थे, 36 वादों का इनका जन घोषणा पत्र था। इनको 5 साल सरकार चलाने का अवसर भी मिला, लेकिन 5 साल में 36 में से एक भी वादा पूरा नहीं कर पाए, बल्कि 5 साल में छत्तीसगढ़ को अपराध का गढ़ बना दिए, भ्रष्टाचार का गढ़ बना दिए और इस तरह से छत्तीसगढ़ की जनता का विश्वास ये लोग खो चुके हैं। और जनता का विश्वास आज हम लोगों के प्रति, भारतीय जनता पार्टी के प्रति और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री के प्रति बहुत बढ़ा है।
छत्तीसगढ़ में 11 सीटों का आप लोगों ने लक्ष्य रखा हुआ है और इससे पहले तक आप लोग 9 या 10 सीट पर आकर रहे हैं। कैप्टन के तौर पे अब आपके हाथ में कमान है, सभी जगह आप प्रचार कर रहे हैं। क्या ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर आपको लग रहा है कि हाँ, ये इस बार सभी 11 आपके हाथ में आ जाएंगे?
देखिए, अभी 2018 के विधानसभा चुनाव में हम लोग मात्र 15 सीट में आ गए थे, लेकिन कुछ ही महीनों बाद जब लोकसभा का चुनाव हुआ तो 11 में से 9 लोकसभा सीट हम लोग जीते, भारतीय जनता पार्टी जीती। और उस समय अगर विधानसभा की दृष्टि से विश्लेषण करें तो पैंसठ विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी जीती थी। और इसके पहले दो बार 11 में से 10-10 लोकसभा सीट भारतीय जनता पार्टी जीत चुकी है। और इस बार 11 का 11 उम्मीद इसलिए हम लोग कर रहे हैं कि 10 साल मोदी जी के कामों का असर है और तीन महीने में हमारी भारतीय जनता पार्टी की छत्तीसगढ़ की सरकार जो मोदी की गारंटी को पूरा करने का प्रयास किया है, महिलाओं को महतारी वंदन योजना में पैसा दिए हैं, किसानों को धान का बोनस दिए हैं, उनको अंतर की राशि एक मुश्त दिए हैं, रामलला दर्शन योजना शुरू किए हैं, तेंदू पत्ता खरीदी का ऑर्डर कर चुके हैं पचपन सौ रुपये प्रति मानक बोरा के हिसाब से। तो इतना काम तीन महीने में हम लोगों ने मोदी जी के आशीर्वाद से किया है। तो ये सब काबिल तारीफ है, जनता तारीफ करती है। सब आजकल बोलते हैं हमको देख के कि आपकी सरकार में सब काम साए साए हो रहा है।
जी, साया साया हो रहा है काम।
तो ये सब के कारण हम बोल सकते हैं और हम लगातार चुनाव प्रचार में जा रहे हैं और हमको लगता है कि हम करीब 50 से ऊपर विधानसभा जा चुके हैं। या जहाँ भी आदरणीय मोदी जी की सभा हो रही है या हमारे गृह मंत्री जी की सभा हो रही है या और भी हमारे बड़े नेताएं या हमारे प्रदेश के नेता जा रहे हैं, हम स्वयं जा रहे हैं, सब जगह अपार जनसमूह उमड़ रहा है, उनमें सब में भारी उत्साह है और ये सबको देखते हुए हमको पूरा विश्वास है कि इस बार पूरी सीट 11 की 11 सीट भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
प्रधानमंत्री ने अभी News18 के एक इंटरव्यू में कहा कि congress का जो मैनिफेस्टो है वो मुस्लिम तुष्टिकरण वाला है और आरक्षण में भी सेंध लगाने की कोशिश congress कर रही है। तो इसे, इस बयान को किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, congress मुद्दा विहीन हो गई है और उनको अपनी हार स्पष्ट दिख रही है और इसलिए बौखलाए हुए हैं और कुछ भी अनर्गल हमारे प्रधानमंत्री जी के ऊपर भी टिप्पणी कर रहे हैं, उनके सर फोड़ने की बात करते हैं तो कोई उनको श्राप देता है कि मोदी मर जाए। तो ये सब कोई चुनाव कैंपेनिंग का हिस्सा है क्या ये सब? और वो भी बड़े-बड़े मतलब नेता लोगों के मुख से, तो इसको क्या कहेंगे? बौखलाए हुए लोग ही ऐसा बोल सकते हैं, जिनका मानसिक संतुलन खराब हो चुका है वही इस तरह से बोल सकता है। काहे कि वो लोग जनता के पास जाके कुछ विकास उकास की बात तो कर ही नहीं सकते हैं। भ्रष्टाचार के अलावा उन्होंने कुछ किया ही नहीं है छत्तीसगढ़ में तो पाँच सालों में।
तो ये पाँच साल के जो मुद्दे थे, भ्रष्टाचार की बात कर ली जाए या तुष्टिकरण की, धर्मांतरण की, या जैसे आप लोगों ने महादेव ऐप या शराब की बात की थी, ये विधानसभा के मुद्दे क्या आप जब जा रहे हैं तो आज भी लोगों के बीच जिंदा है, लोगों को प्रभावित कर रहे हैं?
बिल्कुल बिल्कुल आज भी जिंदा है। महादेव में तो अभी यहाँ के पूर्व मुख्यमंत्री के ऊपर में एफआईआर हुआ है और भी सारे जो मतलब घोटाले हैं, चाहे वो कोयला का है, चाहे रेत का है, चाहे डीएमएफ तक में भी किए हैं, इसको लेके congress के नेता भी अंदर हैं, उनको सहयोग कर, सहयोग करने वाले अधिकारी भी अंदर हैं और जो जांच एजेंसी है लगातार जांच कर रही है और बहुत सारे लोग उसमें फंसते भी जा रहे हैं।
बिल्कुल। राम मंदिर क्या कोई मुद्दा छत्तीसगढ़ में है? आप जब लोगों के बीच जा रहे हैं तो राम मंदिर को लेकर तमाम बातें होती थी, आपको लग रहा है कि राम मंदिर हो या आप जो तीर्थ योजना आप लोगों ने लाई है, रामलला दर्शन योजना, उसका प्रभाव, उसका असर दिख रहा है कुछ?
कुछ नहीं, बहुत कुछ दिख रहा है। जब राम मंदिर की बात करते हैं चुनावी सभा में तो तालियों की गड़गड़ाहट सबसे ज़्यादा बजती है, काहे कि बहुत अपेक्षा था छत्तीसगढ़ के लोगों को कि अयोध्या में भगवान राम का मंदिर बने और छत्तीसगढ़ से तो विशेष एक रिश्ता भी है। वैसे तो भगवान राम मतलब भगवान ही है, लेकिन चूंकि उनकी माता जी कौशल्या वो छत्तीसगढ़ की धरती में पैदा हुई थी, ये छत्तीसगढ़ माता कौशल्या की धरती है और इस नाते वो भांचा हुए तो बहुत लगाव भी है भगवान राम से और सबकी बड़ी इच्छा थी कि अयोध्या में भगवान राम भव्य मंदिर में विराजें, जो आज 22 जनवरी को वो विराज चुके हैं और छत्तीसगढ़ वालों को बहुत खुशी है। और पिछले समय सबने देखा है कि किस किस तरह से खुशी मनाए हैं। यहाँ का चावल गया है, यहाँ का सब्जी गया है, यहाँ के लोग जा जा के वहाँ पर महीनों महीनों वहाँ पर लंगर चलाए हैं और भी कई तरह से यहाँ से डॉक्टर गए हैं, वहाँ पर महीनों महीनों निःशुल्क इलाज किए हैं। तो ये सब छत्तीसगढ़ वाले खुशियाँ मनाए हैं।
प्रधानमंत्री आपसे समय समय पर रिपोर्ट भी लेते रहते हैं, जैसे अभी दूसरे चरण के प्रचार के बाद आपसे फ़ोन पर बातचीत हुई उनको, कितने संतुष्ट लग रहे हैं, क्या बातचीत हुई थी आप?
नहीं, अपडेट लेते हैं। जैसे पहले चरण का भी चुनाव हुआ तब भी पूछे थे, अभी तीन लोकसभा का द्वितीय चरण में हुआ तब भी पूछे थे।
विशेष लगाव छत्तीसगढ़ को लेकर उनका नजर आता है, इस बार काफ़ी दौरे भी किए हैं।
नहीं, उनका लगाव तो पूरे देश से है। वो तो 140 करोड़ भारतवासी को अपना परिवार मानते हैं, पूरा मतलब देश को अपना परिवार मानते हैं, तो लगाव तो उनका सबसे है।
बची सात सीटों को लेकर आप सभी जगह जा रहे हैं, क्या आपको लग रहा है कि क्या वहाँ पर समीकरण बन रहे हैं? क्योंकि कई सीटें ऐसी जैसे कोरबा जो पिछली बार आप लोगों के पास नहीं थी, उसको लेकर क्या उम्मीदें हैं, क्या रणनीति है? सरगुजा की बात कर लें जहाँ से सभी चौदह सीटें इस बार विधानसभा में आप लोगों को मिली, आप जा रहे हैं।
देखिए, सभी जगह हमारे बड़े नेता भी जा रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी का भी जगह जगह सभा हुई है, गृह मंत्री जी की भी सभा हुई है और भी हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी भी आए हैं और भी कई नेता आए हैं। और हम लोगों का कामों का भी असर है, मोदी जी के दस साल के कामों का, हम लोगों के तीन महीने के कामों का, और बहुत अच्छा रिस्पांस है। और जहाँ तक कोरबा की बात है, कोरबा भी हम कई कार्यक्रम कर चुके हैं। इस बार निश्चित रूप से कोरबा की सीट भी निकलेगी और जो वहाँ के सिटिंग एमपी थी उनके ऊपर निष्क्रियता का आरोप है। उनने पिछले पाँच वर्षों में जनसंपर्क बिल्कुल नहीं किया है, लोग उनको जानते भी नहीं हैं। इसका भी लाभ अपने को मिलेगा।
जांजगीर को लेके मैं सवाल होगा, विधानसभा की आठों सीटें इस बार congress के पास है, हालांकि छत्तीसगढ़ बनने के बाद से हमेशा आप लोग ही लोकसभा जीतते रहे, क्या इस बार भी ऐसी परिणाम की उम्मीद है?
बिल्कुल, जांजगीर लोकसभा सीट भी इस बार जीत जीत रहे हैं। विधानसभा में ठीक है, वहाँ अलग अलग चीज़ें होती हैं, अलग अलग समीकरण होता है, उसके कारण से वहाँ एक भी सीट नहीं ले पाए। लेकिन ये मतलब मोदी जी का चुनाव है, राष्ट्र को मतलब और आगे ले जाने वाला चुनाव है, विकसित भारत के रूप में खड़ा करने का चुनाव है, आने वाले पाँच साल में <coughs> तीसरा सबसे बड़ा आर्थिक ताकत बनाने का ये चुनाव है। तो दोनों के इशू अलग होते हैं, विधानसभा के इशू अलग होते हैं, लोकसभा के अलग होते हैं।
एक सवाल जो सबके मन में रहता है, जब से आप मुख्यमंत्री बने हैं, शायद अब तक के सबसे मृदुभाषी और शांत मुख्यमंत्री हैं आप, बड़ी सहजता के साथ लोगों से मुलाकात होती है, बहुत सहजता से लोगों ने आपको देखा है। लेकिन एक पक्ष ये भी सामने आता है कि खबरें भी आती है कि जब प्रशासनिक बैठकें आप लेते हैं तो निर्देश बड़े कड़े तौर पे आप देते हैं कि काम होना ही चाहिए।
हाँ, स्वभाव से भगवान हमको विनम्र बनाया है और हम विनम्रता स्वर्गीय दिलीप सिंह जूदेव जी से भी सीखे हैं। पच्चीस साल उनके साथ हमने काम किया, वो हमारे राजनीति के गुरु रहे। पच्चीस साल में एक दिन भी उनको हम नाराज़ होते नहीं देखे और कार्यकर्ताओं का जितना मान सम्मान करते थे वो सब हम उनसे सीखे हैं। लेकिन तीस साल से भी ज़्यादा हमारी राजनीतिक लाइफ है, उसमें अगर कहीं जनहित की बात आती है तो कोई भी रहे वो हमसे बख्शा नहीं जाता है।
मतलब हाँ, मतलब प्रशासनिक वो हम कड़ाई से लेते हैं।
बिल्कुल, कड़ाई से प्रशासनिक काम या जनता की बात जो है आप वहाँ पर बिल्कुल ढिलाई नहीं बरतते। एक चीज़ और भी जो चर्चा का विषय होती है, हमने देखा है कि कार्यकर्ताओं के साथ अब बड़ी सहजता के साथ, और मुझे पता चलता है कि देर रात तक भी जब भी कार्यकर्ता कोई मिलने आता है पार्टी का, आप मना नहीं करते, भले ही आपकी नींद में कमी हो जाए।
देखिए, कार्यकर्ता ही सब कुछ हैं। कार्यकर्ताओं के बदौलत ही हम विधायक बनते हैं, सांसद बनते हैं। यहाँ तक पहुँचाने वाले कार्यकर्ता ही हैं। एक एक घर में जाते हैं, एक एक मतदाता से संपर्क करते हैं, हमारी योजनाओं को, पार्टी की रीति नीति को वही संपर्क करते हैं, वही जिताते हैं। अगर उनका मान और सम्मान हम अगर नहीं करेंगे तो बहुत दिन हम चल नहीं पाएंगे।
मुख्यमंत्री बनने के बाद जशपुर जब आप दौरे पे जाते हैं, क्या लोगों का रिस्पांस वहाँ पर होता है? क्योंकि जशपुर अच्छा खासा अब लोग उम्मीद कर रहे हैं कि डेवलपमेंट में अच्छी उछाल मिलेगी उसको।
देखिए, जशपुर तो स्वर्गीय दिलीप सिंह जूदेव जी के कारण वो भाजपा का गढ़ रहा है। पंचायत से लेकर सांसद तक भारतीय जनता पार्टी के वहाँ पर बनते आए हैं। 2018 के विधानसभा चुनाव में ठीक है, हम लोग एक भी सीट नहीं जीत पाए, लेकिन बाकी समय का आप रिजल्ट देखेंगे तो उतना किसी भी ज़िले में भारतीय जनता पार्टी को मतलब रिजल्ट नहीं मिलता है जितना जशपुर में मिलता है। तो तो दिलीप सिंह जूदेव जी का बनाया हुआ जिला है।
एक आखिरी सवाल करना चाहूँगा कि मुद्दों की अगर बात करें, आप पिछली चार सीटों में चुनाव प्रचार किए और सात सीटों पर अभी भी लगातार आपके दौरे हो रहे हैं, कौन से मुद्दे हैं जिनको प्रमुख तौर पे आप उठा रहे हैं और आपको लगता है हाँ जनता इससे प्रभावित हो रही है?
देखिए, एक तो मोदी जी के 10 साल का हम जिक्र करते हैं कि मोदी जी ने 10 वर्षों में गांव, गरीब, किसान, मजदूर सबके लिए चिंता किया। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इसको मूल मंत्र मानते हुए सबके लिए काम किया। उन्होंने गरीबों के लिए पक्का का मकान बनवाया, घर घर बिजली, घर घर पानी, बैंक का खाता, गैस का सिलेंडर, शौचालय का निर्माण, ये सारा चीज़ बताते हैं कि भाई ये सब आदरणीय मोदी जी ने किया। उसके बाद राम मंदिर से भी लोगों की भावना जुड़ी थी, वो भी उनके कारण संभव हो पाया। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने वो ज़मीन हिंदुओं को सौंपा, लेकिन राम मंदिर का निर्माण तो मोदी जी के समय में हुआ ना, तो उसको भी बताते हैं। और जो बड़े बड़े काम हम लोग जनसंघ जमाने से नारा लगाते थे कि एक नहीं दो निशान, दो प्रधान और दो विधान नहीं चलेगा, ये सब जो जो धारा 370 हटा है जम्मू कश्मीर से, सब बड़े बड़े काम, बड़े बड़े निर्णय आदरणीय मोदी जी ने लिए हैं, वो बताते हैं। फिर तीन महीने में जो मोदी की गारंटी को पूरा करने का, वो तो स्वतः जनता जान रही है, जो मतलब काम हम लोग किए हैं तीन महीने में, वो भी मतलब ऐतिहासिक काम है।
जी, प्रधानमंत्री ने मैंने देखा बस्तर में खुले मन से तारीफ भी आपके काम की काफ़ी।
हाँ हाँ, उन्होंने तो अपने स्पीच में कहा कि छत्तीसगढ़ की सरकार रॉकेट की तरह काम कर रही है। तो ये सब बात है, तो ये सब का बहुत असर जनता में है।
छत्तीसगढ़ के अलावा भी कई प्रदेशों में आप जा रहे हैं, आपको प्रचार के लिए भेजा जा रहा है, आप जा रहे हैं, वहाँ से क्या रिस्पांस देख रहे हैं?
देखिए, अभी तक हम तीन बार Madhya Pradesh जा चुके, झारखंड एक बार गए, तेलंगाना गए और अभी उड़ीसा गए थे। सभी जगह भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में बहुत अच्छा वातावरण है और हम तो कहते हैं कि जो हम लोग का नारा है 400 पार, बिल्कुल ये होके रहेगा।
बिल्कुल मुख्यमंत्री जी, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, अपने व्यस्तता के बीच समय निकाला और हमसे बातचीत की। तो मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय थे और किस रणनीति के साथ आगे बढ़ रहे हैं, चाहे 10 साल के कामकाज की बात हो मोदी सरकार के या 4 महीने की साय सरकार जिस तरीके से साय साय काम कर रही हो कह रहे हैं, उसका विश्वास है। और यही वजह है कि वो दावा कर रहे हैं कि इस बार 11 के 11 सीटें छत्तीसगढ़ में BJP हासिल करने में कामयाब होगी। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।